नमस्कार दोस्तों, एनके मोनीटर चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है प्रस्तु थे चारक की नीती की आधुनिक रूपांतरण की एक और वीडियो चारक की नीती को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंततक जरूर देखें क्युकि अधूरा ज्यान हमेशा घाता कोता है दोस्तों करपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिये क्यूकि बाद में आप वीडियो की भाबनावमे खो जाएंगे और वीडियो को लाइक करना भूल जाएंगे और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों आचारचारग के कहते हैं जिसके पास धन नहीं है वो गरीब नहीं है वो तो भास्तम में रईस है यदि उसके पास बिद्या है लेकिन जिसके पास बिद्या नहीं है वो सब ही प्रकार से निर्धन होता है आगे दोस्तों बताया गया है हम अपना हर कदम फूख फूख कर रखें हम चाना हुआ जल पियें हम बही बात बोलें जो शास्तर सम्मत है हम बही काम करें जिसके बारे में हम पहले ही साबधानी पूर्बक सोच चुके हैं दोस्तों जिसे अपनी इंद्रियों की तुष्टी चाहिए वो बिद्या आरजन करने के सभी विचार भूल जाए और जिसे ज्ञान चाहिए वो अपनी इंद्रियों की तुष्टी भूल जाए जो इंद्रिये विशे में लगा रहता है उसे ज्ञान कैसा और जिसे ज्ञान है वो बेर्थ की इंद्रिये तुष्टी में लगा रहे ये कभी भी संभब नहीं है आचारे-चारे के आगे बताते हैं वो क्या है जो कभी कलपना में नहीं आता वो कौन सी बात है जिसे करने में आवरत सक्षम नहीं है ऐसी कौन सी बकभास है जो दारू पिया हुआ आदमी नहीं करता और ऐसा क्या है जो कववा नहीं खाता दोस्तों आगे बताया गया है बिखारी एक कंजूस आदमी का दुश्मन है एक अच्छा सलाहकार एक मूर्ख आदमी का शत्रू है वो पत्नी जो पराय पुरुष में रूची रखती है उसके लिए उसका पती ही शत्रू है जो चोर रात को काम करने निकलता है चंदरमा ही उस का शत्रू होता है दोस्तों जिनके भेजे खाली है वो कोई उपदेश नहीं समझते ये दिबास को मले परबत पर उगाया जाए तब भी उसमें चंदन के गुण नहीं आते आचार चारक के आगे बताते हैं जिसे अपनी कोई भी अकल नहीं है उसकी शास्तर क्या भलाई कर दोस्तों एक बुरा अदमी सुधर नहीं सकता आप प्रष्ट भाग को चाहें जितना ही साफ करें वो स्रेश्ट भागों की बराबरी नहीं कर सकता आचार चारक के आगे बताते हैं अपने निकट संबंधियों का अपमान करने से जान जाती है दूसरों का अपमान करने से द जार के नीचे रहें जहां बाग और हाती रहते हैं इस जगे रहकर आप फल खाएं और जलपान करें आप घास पर सोएं और पुराने पेणों की खाले पहने लेकिन आप अपने सगे संबंधियों में ना रहें यदि आप निर्धन हो जाएं आचारे चारक के जी आगे बता जाते हैं ब्रहम्मण एक ब्रक्ष के समान है उसकी प्रार्थना ही उसका मूल है वो जो बेदों का गान करता है बही उसकी शाखाएं हैं वो जो पुन्य कर्म करता है बही उसके पत्ते हैं इसलिए उसे अपने मूल को बचाना चाहिए यदि मूल नश्ट हो जाता है तो शा तो दसाओं में उड़ जाते हैं, हम भला क्यों दुख करें, यदि हमारे अपने हमें छोड़ कर चले जाएं। दोस्तों आगे बताया गया है, खड़े अन्न की अपैक्षा, दस गुना बल उसके पिसान में होता है, पिसान से दस गुना अधिक बल दूद में होता है, दूद से आठ गुना बल मांस में होता है, और मांस से भी दस गुना बल घीमे होता है, अचारे चारक की जी आगे बताते हैं, उदारता, बचनों में मधुरता, साहस, आचरड में विबेक, ये बातें कोई पा नहीं सकता, ये केबल मूल में होनी चाहिए, दोस्तों जो अपने समाज को छोड़कर, दूसरे समाज को जा मिलता है, वो उसी राजा की तरह नश्टो हो जाता है, जो की अधरम के मार्ग पर चलता है, आगे अचारे चारक की जी बताते हैं, हाती का शरीर कितना बिशाल है, लेकिन एक छोटे से अंकुष से नियंतरित हो जाता है, एक दिया घने अंधकार का नाश करता है, क्या अंधेरे से दिया बड़ा है एक करक्ती हुई बिजली एक पहार को तोड़ देती है क्या बिजली पहार जितनी बिशाल है जी नहीं बिलकुल नहीं बही बड़ा है जिसकी शक्ती छा जाती है इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि उसका आकार कितना है दोस्तों जो घर ग्रहस्त के काम में लगा रहता है वो कभी ज्यान प्राप्त नहीं कर सकता मांस खाने बाले के हरदय में दया नहीं हो सकती लोभी व्यक्ति कभी सत्य भासर नहीं कर सकता और एक शिकारी में कभी भी शुद्धता नहीं हो सकती दोस्तों एक दुष्ट व्यक्ति में कभी पवित्रता कर्जी रख दें चारक की नीती में आगे बताया गया है आप चाहे हैं सब बार पवित्र जल्में इसनान करें आप अपने मन का मयल नहीं धो सकते उसी परकार जिस परकार मदिरा का पातर पवित्र नहीं हो सकता चाहें आप उसे गरम करके सारी मदिरा की भाब बनातें आचारे चारक की जी आगे बताते हैं जो ब्यक्ति एक साल तक भोजन करते समय भगबान का ध्यान करेगा और मुह से कुछ भी नहीं बोलेगा उसे एक हजार करोड वर्स तक स्वर्ग लोग की प्राप्ति होती है दोस्तों बास्तम में बही ब्रहमण है जो केबल एक बार के भोजन से संतुष्ट रहे जिस पर सोलह संसकार किये गए हो जो अपनी पतनी के साथ महीने में केबल एक दिन समागम करे आगे दोस्तों बताया गया है वो ब्रहमण जो दूसरों के काम में अरंगे डालता है जो दंभी है, स्वार्थी है, धोके बाज है, दूसरों से घर्रा करता है और बोलते समय मुह में मिठास और हेर्दे में करोडता रखता है वो बिल्ली के समान होता है दोस्तों वो ब्रहम्मन जो भगबान के मूर्ती की संपदा चुराता है और वो अध्यात्मिक गुरू जो दूसरे की पतनी के साथ समागम करता है और जो अपना गुजारा करने के लिए कुछ भी और सब कुछ खाता है वो चांडाल होता है आगे दोस्तों बताया गया है एक गुरूबान व्यक्ति को वो सब कुछ दान में देना चाहिए जो उसकी आवश्यक्ता से अधिक है केबल दान के कारण ही करण बली और राजा विक्रमा दित्याज तक चल रहे हैं देखिए उन मधू मक्यों को जो अपने पैड़ दुख से धर्ती पर पटक रही हैं और वो अपने आप से कहती हैं आखिर में सब चला ही गया हमने हमारे शहद को बचा कर रखा था ना ही दान दिया और ना ही खुद खाया अभी एक पल में ही सब कुछ हम से चीन कर कोई चला गया दोस्तों चारक की नीती में आगे बताया गया है वो ग्रहस्ती इश्वर की करपा को पा चुका है जिसके घर में आनंद दाई बाता बरड़ है जिसके बच्चे गुणी है जिसकी पतनी मधुर बारी बोलती है जिसके पास अपनी जरूरते पूरा करने के लिए परियाप्त धन है जो अपनी पतनी से सुकपूर संबंद रखता है जिसके नवकर उसका कहा मानते हैं जिसके घर में महमान का स्वागत किया जाता है जिसके घर में मंगलताई भगबान की पूजा रोज की जाती है जहां स्वादभरा भोजन और पान किया जाता है और जिसे भगबान के भक्तों की संगती में आनंदाता आए दोस्तों बो लोग जो इस दुनिया में सुखी हैं जो अपने संबंधियों के परती उधार हैं अंजाने लोगों के परती साहिरदे हैं अच्छे लोगों के परती प्रेमभाव रखते हैं नीच लोगों से धूर्टता पूर्ड बेवहार करते हैं, बिद्वानों से कुछ नहीं चिपाते, दुश्मनों के सामने साहस दिखाते हैं, बड़ों के परति भिनम्र और पतनी के परति सकत हैं। जो किसी के मूल में हैं। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि इन फ्यूचर हमारी सभी वीडियो को आप आसानी से देख सकें। मैं मिलता हूँ आप से एक आईसी ही मोटिवेशनल इंस्पाइरिंग लाइफ चेंजिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए इस्टाए मोटिवेट इस्टाए फियरलेस। अँर के जडिए लाइब लाइएब लाइब लाइभ वीडियो मोटिदा लाइब